नुश्कर दोस्कों कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सब्सक्राइब का आपके पनी चैनल इस पर्श क्लासेज दोस्कों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीड सकेंडियर का एक सब्जेक्ट है आपका जैनर इसकूल एंड सोसाइटी तो उसी कहाई हम आज से स स्टार्ट कर रहे हैं वीक में त्री डेज जो आपका बीड सकेंडियर के रहेंगे त्यूज्डे थर्सडे और सटरे इसमें आपको जेनर स्कूल एंड सोसाइटी की वीडियो आपको डेले देखने को मिलेंगी बाकि सब्जेक्ट जो आपके हैं अगर आप हमारे सब्सक्राइब करेंगे और वहां आपको नौर्स और वीडियो लेक्शर दोनों ही चीज़े आपको आसानी से प्रोवाइड हो जाएंगी तो जेनर स्कूल एंड सोसाइटी की सिरीज हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं वीक में त्री डेज आपको मिलेगी आज हम सबसे पहला टॉपिक करेंगे जनर इशू का की कंसेट क्या है तिक जनर इशू क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बैसिक इंट्रोडक्शन जो है वह आज किस वीडियो में लेगे तो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीज़ेगा और वीडियो को लाश तक सबसे पहले आपकी यूनिट वन है हम इसमें कंटीन हम चलेंगे important topic को करेंगे साथ री साथ बताएंगे कि क्या आपके लिए important है और क्या नहीं है तो सबसे पहला आपकी unit है unit first gender issue की concept तो इसमें सबसे पहला question आपका sex and gender को लेकर आ है कि what is the difference between sex and gender link और sex में क्या अंतर होता है उससे related एक long question आपका बन जाता है जो की अक्सर exam में पूछा जाता है तो इस question को आप long answer type question के point of view से जो है इसको अच्छी तरीक से prepare करेंगे यहां पर हम थोड़ा सा इसको brief में ही define करेंगे sex is the biological character or quality that distincts male and female from one another जो आपका sex होता है यह आपकी जेवे की characteristics होती है qualities होती है हर एक व्यक्ति में कुछ biological characteristics होती है biological qualities होती है उन्हे qualities के आधार पर जब हम किसी भी बच्चे को किसी भी बालक को महिला या प्रूस के आधार पर यह लड़का यह लड़की के आधार पर जब हम divide करते हैं जब हम उनमें differentiate करते हैं कि हाँ यह लड़का है यह लड़की है यह बालक जो है male है यह female है तो उन्ही qualities को उन characteristics को हम जो है sex के नाम से जानते हैं जो यह आपका gender है यह आपका biological नहीं बलके sociological है मतलब समाज के द्वारा निर्मे थी एक term है समाज नहीं इस रप्त का निर्मान किया है sex के basis पर जो आपके qualities होती है उनके basis पर आपके roles निर्धारित कर दे जाते हैं आपके भूमी का निर्धारित कि जाती है आपके quality के आधार पर आपको कहा जाता है कि आप male है या female है और इन qualities के आधार पर आपके roles define कर दे जाते हैं समाज के द्वारा कि अगर आप male है तो आपका काम यह है आपकी भूमी का यह है समाज में female है तो आपकी भूमी का यह है इसे तरीके से और बहुत सारे हर एक लेवल पर अलग अलग रोल्स डिवाइड कर दी जाता है कि लड़कों का यह काम होता है लड़कों को इस तरीके से काम करना चाहिए तो वह सारे के सारे जो रोल्स है जो भूमीका है वो समाज के द्वारा निर्मित हैं उन्हीं को ही हम जेंडर बोल देते हैं आपकी जिम्मेदारी को डिवाइड कर दिया जाता है, आपके रोल्स को, आपकी भूमिकाओं को डिवाइड कर दिया जाता है, तो उसको हम जेंडर के तोर पर परिभाशत करते हैं. इसके बाद हम नेक्स चलते हैं. आपके जिम्मेदारी को बताता है, जो हमारी परिवाद और समे भूमिकाओं आपके बताता है, जो हमारी परिवार और समाज और हमारी संस्क्रितियों में बनाई गई है ठीक है हमारी जिम्मेदारियों को बताता है जो जिम्मेदारिया किसने बनाई हमारे परिवार ने हमारे समाज ने और हमारी संस्क्रितियों में यह बनाई गई है जेंडर के अफधारना में प्रुष जो बताई जाती है उन्हें को हम जेंडर कहते हैं उनके बेसिस पर जब मेल और फिमेल को जब डिफरेंशियट किया जाता है नेक्ट आपका है अधार पर जो जेंडर भूमिका का मुद्दा है जो ये जेंडर रोल का जो इशू है कि इस जेंडर को से रोल देना चाहिए फिमेल को ऊसी रोल और फिमेलस को णको ये ना चाहिए क्यों देना चाहिए मेलस फिमेल्स के को besig को जयंको होने आपक़ के मज़मिक हुए कि मुद्द है जेंडर रोल का इसकते क्यल आपका ा viraled को k तरीके से आपका राजनेतिक मुल्यांकर कितना हो रहा है या फिर आपका political development कितना हो रहा है आपका economic development कितना हो रहा है इन से भी चीजों को समझने के लिए केंधर में रहता है आपका क्या अधिकार है, क्या responsibility है, क्या duty है और क्या relations है, उन में relations का क्या role है इसके बाते समय के साथ gender की भूमिकाई और मान्दन बदल सकते हैं as per time, जैसे situation होती है उसके आजार पर जो roles होते हैं, वो change हो सकते हैं जो criteria है, वो change हो सकते हैं जैसे आपने देखा होगा कि पुराने समय में कहीं जादा कूरीतिया थी, बाली विवा जैसे, दहिच पर्था जैसे जो कि समय के अनुसार धीरे धीरे बदल रही है पूरी तरीकी से खतम नहीं होई, लेकिन हाँ काफी हद तक जो है फिमेल है, कुन से resources मिलने चाहिए, कितने resources मिलने चाहिए तो ये भी आपके gender के base पर ही जो है, तैं होता है संस्ट्रितियों के में gender की भूमिकाई भिन हो सकती है किसी भी cultures में, अलग-अलग संस्ट्रिति होती है, अलग-अलग culture होती है area के according, तो area wise जो है, जो culture है तो क्योंकि समाज के दूआरा है, तो जो आज-पास के society है, उसके दूआरा ये change हो सकते है समय के हिसाब से भी और जगहा के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकते है जेंडर में व्यक्ते तो लक्षन विहावार और मुल्य शामिल होता है जो जेंडर है, ये include करता है आपके personality traits, attitude, behavior and values तो तो ये था आपका जेंडर issue का एक basic introduction जेंडर क्या होता है actually में, तो वो यहाँ पर बताया गया है कि actually में जो जेंडर होता है, वो socially constructed होता है समाज के दूआरा बनाया गया होता है अब चूकि समाज के दूआरा बनाया गया है इसलिए ये समय के अनुसार और जंगा के अनुसार ये culture के अनुसार, संस्कृति के अनुसार change होता रहता है अब अगर कोई ये कहता है कि वे इस समय के अनुसार change कैसे हो सकता है तो आप live examples देख सकते हैं पुराने समय में और आज के समय में जो gender issue है वो धिरे धिरे change हो रहा है पहले समय में सती परता होती थी, बाल विवा होती थी तो वो सारी के सारी जो परता हैं धिरे धिरे खतम हो रही है पहले जहां महिलाओं को या लड़कियों को जो है स्कूल में education नहीं दी जालती थी आज धिरे धिरे वो चीज़े improve हो रही है आज जो महिलाओं हैं वो घर से बाहर निकल भी रही है जो वगर भी कर रही है तो पहले से और आज के comparison में ये चीज़े फर्क आ रही है समाज के द्वारा निर्मेत है तो वो समय के साथ परिवर्तिद जरूर हो गी तो यहां के जो जादा आंतर जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा तो यह जो जैनर का जो concept था वो यहां पर हमने discuss किया है नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक है आपका most important है पेट्रियार्ची यानि कि पित्रसत्ता आत्मकता क्या होता है आपका ये अक्सर short question में पोच लिया जाता है तो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे वो वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को प्रस जरूर कर लिजे ताकि जैसे ही नेक्ष वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए दोस्तों के साथ और आज के लिए बस अतना ही मिलेंगे आने वाली वीडियो में आज के लिए धन्यवाद